जिंदगी की हर समस्या, हर तकलीफ ट्रैफिक की लाल बत्ती की तरह होती है दोस्तों। अगर हम थोड़ी सी प्रतीक्षा करें तो वो हरी हो जाती है। इसलिए आप धैर्य रखें, प्रयास करें, समय बदलता जरूर है। नमस्कार दोस्तों, मैं ज्योतिष आचार्य Sachin kukreti आपका अपने चैनल Neelkanth Jyotish में हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, आज का ये ज्योतिष का कार्यक्रम मैं जानता हूं कि बहुत इंतजार था आप सबको, क्योंकि वर्ष 2024 शुरू होने वाला है बस कुछ ही समय में। और इवन मैं कह सकता हूं कि सबको बहुत ज्यादा एक एक्साइटेड होते हैं लोग, बहुत जानने के लिए इच्छुक होते हैं, जानना चाहते हैं कि हमारा आने वाला वर्ष कैसा रहेगा, हमारा आने वाला समय कैसा रहेगा। आज हम जानेंगे वर्ष 2024 मेष राशि 2024 कैसा रहेगा आपके लिए। बहुत डिटेल में जानेंगे और बहुत मेन मेन पॉइंट्स में मैं चर्चा करूंगा। जो भी आपके प्रश्न होते हैं उस पॉइंट्स में मैं विशेष चर्चा करूंगा आपके बारे में, जैसे कि करियर, हमारी पढ़ाई विद्यार्थियों के लिए कैसा रहेगा, इसके साथ साथ प्रेम प्यार कैसा रहेगा वर्ष 2024 में, उससे बड़ी बात हमारा इम्यूनिटी सिस्टम्स कैसा रहेगा, हमारी हेल्थ कैसी रहेगी 2024 में, मैरिड लाइफ कैसी रहेगी 2024 में, इन सभी विषय पर हम चर्चा करेंगे 2024 कैसा रहेगा। क्योंकि दोस्तों आप देख, आप, आपने देखा होगा कि हर साल, इवन हर महीना, हर हफ्ता, हर दिन हमारे लिए चेंजेस लेकर आता रहता है अलग अलग। तो साल कैसा रहेगा, जब हम साल के बारे में चर्चा करते हैं ना, आपको बता दूं तो विशेष हम देखते हैं देव गुरु बृहस्पति, क्योंकि बृहस्पति एक साल में एक राशि पे रहते हैं। इसके साथ हम देखते हैं शनिदेव, कि शनिदेव की साढ़े साती है, ढैया है, क्या चल रही है, पनौती तो नहीं है। फिर हम देखते हैं कि राहु केतु का कोई चंडाल दोष, कोई पितृ दोष तो नहीं बन रहा है, तो राहु केतु का देखना भी बहुत ज्यादा जरूरी होता है। और हर महीने के हिसाब से सूर्य को, मंगल को, ठीक है। चलिए अब जानते हैं। यह कार्यक्रम जन्म की राशि चंद्र राशि पर आधारित है दोस्तों। और अगर अपनी जन्म कुंडली पर आप विश्लेषण यानी कि चर्चा करवाना चाहते हैं तो नंबर सिर्फ चैनल वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। कोई भी आपके कमेंट्स में अगर रिप्लाई करता है तो चेक कर लीजिएगा कि वो स्कैम तो नहीं है। चलिए अब करते हैं शुरुआत। जब नववर्ष जनवरी शुरू होगा तो मेष राशि से नवग्रह की स्थिति उस समय पर कुछ इस प्रकार से रहेगी। राशि पर कौन विराजमान है? आपके गुरु विराजमान है। वहीं आपके सिक्स्थ हाउस में विराजमान है केतु, आपके ट्वेल्थ हाउस में विराजमान है दोस्तों यहाँ पे राहुदेव, एट्थ हाउस में है शुक्र, नाइन्थ हाउस में है सूर्य के साथ में मंगल, इलेवेंथ हाउस में है स्वयं शनिदेव। अब आपको ध्यान से सुनना है, सब कुछ पता चल जाएगा और कुछ देखने की जरूरत नहीं होगी।
दोस्तों राहु देव, सबसे पहले हम बात करते हैं राहु की। राहु आपके बारहवें घर में है, ठीक है। राहु बारहवें घर में जब यहां पर बैठे हैं तो केतु सिक्स्थ हाउस में है। ये महीना ऐसा, ये साल ऐसा रहेगा आपके लिए कि जब आपको फॉरेन कनेक्टिविटीज बढ़ सकती हैं, ठीक है। पहली चीज तो ये कि फॉरेन कनेक्टिविटी बढ़ सकती है। अब अगर आपका फॉरेन से कोई भी लिंक नहीं है, कोई भी कनेक्शन नहीं है, तो फिर आप फॉरेन ट्रैवलिंग के लिए जा सकते हैं इस साल। ऐसा भी संभावना है कि फॉरेन आपकी ट्रैवलिंग हो जाए, आ, हो सकता है कि कोई आपका ट्रिप लग जाए, घूमने फिरने के लिए आप फॉरेन चले जाएं, या कोई बहुत बड़ा लॉन्ग ट्रैवल आपका इस साल देखा जा सकता है, क्योंकि राहु आपके बारहवें घर में। और खासकर कब देखा जा सकता है? मार्च के बाद और सितंबर से पहले पहले, इस बीच में ज्यादातर चांसेस हैं आपके बाहर जाने के और फॉरेन ट्रैवलिंग के, ठीक है। राहु, राहु जब बारहवें घर में है पूरे साल कोई राशि परिवर्तन नहीं है, हो चुका अक्टूबर 2023 में, तो राहु आपके बारहवें घर में रहेंगे पूरे साल, तो इसका मतलब कि राहु यहां पर पैसों की बचत करवाते हैं। कहते हैं ना कि शुभ ग्रह बारहवें घर में पैसे निकालते हैं हाथ से, खर्चा करवाते हैं, और राहु जब बारहवें घर में होते हैं पापी ग्रह, तो वो हमारे एक्सपेंसेस को कंट्रोल करते हैं, हमको थोड़ा कंजूस प्रवृत्ति का बनवाते हैं। और इसके साथ साथ दोस्तों राहुदेव आपकी राशि से निकल चुके हैं, तो पूरे साल राहुदेव आपकी राशि से दूर रहेंगे, अलग रहेंगे। इसका बेनिफिट है मैरिड लाइफ की अगर हम बात करें, पहले आपके केतु सेवंथ हाउस में थे, तो सेवंथ हाउस में केतु डिससेटिस्फैक्शन दे रहे थे मैरिड लाइफ में। 2023 वर्ष में आपकी मैरिड लाइफ में, जिनके मेष राशि के मैरिड लाइफ में परेशानियां थी, अनबन थी, कुछ प्लानिंग्स नहीं कर पा रहे थे आप, कोई आइडियाज आपके सारे फेल हो रहे थे, तो यहाँ पर केतु निकल चुके हैं फाइनली 2024 में। कोई केतु का दुष्प्रभाव आपके सेवंथ हाउस में नहीं है, तो जो कि मैरिड लाइफ को भी अच्छा बनाएगा। इवन गुरु का शुभ प्रभाव सेवंथ हाउस में है, जो कि आपकी मैरिड लाइफ को, इवन आपके प्लानिंग्स को आगे लेकर जाएगा और अच्छा बनाएगा। यहाँ पे तो बहुत अच्छा दिख रहा है। इसके साथ हम बात करें देवगुरु बृहस्पति की, गुरु की बात करें अगर हम, तो गुरु आपके फर्स्ट हाउस में है, राशि के ऊपर, चंद्रमा के ऊपर गुरु का बैठना गज केसरी योग, चंद्र गुरु जब साथ बैठते हैं तो गज केसरी योग होते हैं, तो चंद्र गुरु अति मित्र हैं। तो यहाँ पे चंद्र गुरु यानी कि इस साल खासकर मई से पहले जब तक चंद्रमा में गुरु हैं, तो यानी कि आप धार्मिक कार्य कर सकते हैं। आपका जो सोशल इन्वायरमेंट है, यानी कि आपका जो समाज है, वहां पर आप एक अलग छाप छोड़ सकते हैं, ऐसा भी मुझे दिखाई दे रहा है। और कहते हैं ना कि आपका इन्वायरमेंट आपको मानेगा, आप कुछ सोशल वर्क कर सकते हैं, कुछ सामाजिक कार्य कर सकते हैं, देखे जाएंगे खासकर मई 2024 से पहले पहले। पहली चीज। दूसरा, कि जब तक गुरु आपके फर्स्ट हाउस में है ना, पूरे अप्रैल 2024 तक हैं, फिर मई में आएंगे आपके सेकंड हाउस में। जब तक गुरु आपके फर्स्ट हाउस में है तो बड़े आप स्पिरिचुअल रहेंगे, स्पिरिचुअल ट्रैवलिंग भी थोड़ी आपकी देखी जा सकती है। गुरु आपको यहाँ पर थोड़े, अ, कहीं ना कहीं कोई पुरस्कार, अ, कहते हैं कि कोई मेडल्स, कुछ यहाँ पर आपको नेम फेम दे सकते हैं अगर आप अपनी साइड से एफर्ट्स डालें तो। गुरु की दृष्टि अप्रैल तक पूरे नाइन्थ हाउस में पड़ेगी, पंचम भाव में पड़ेगी। इसका मतलब कि संतान पक्ष को लेकर भी अप्रैल तक, जनवरी से लेकर पूरे अप्रैल तक अति सर्वश्रेष्ठ है। क्यों है? क्योंकि गुरु संतान के कारक हैं और फिर संतान वाले भाव को देख भी रहे हैं। ये बहुत अच्छा है आपके लिए, ठीक है ना। तो ये बहुत अच्छा। और ऊपर से शनि और गुरु का दोहरा गोचर फिफ्थ हाउस में पड़ रहा है। शनि की दृष्टि भी फिफ्थ हाउस में है, गुरु की दृष्टि भी फिफ्थ हाउस में। फैमिली प्लानिंग अप्रैल तक सक्सेसफुल दिखाई दे रही है। फिर गुरु आपके सेकंड हाउस में प्रवेश करेंगे, कब करेंगे? मई में कर लेंगे। फिर मई से लेके पूरे दिसंबर 2024 गुरु रहेंगे सेकंड हाउस में। जब गुरु सेकंड हाउस में रहेंगे तो दांतों से रिलेटेड तकलीफ, आपको इन्फेक्शन, आपको एलर्जीज, आपको कुछ भी ऐसी परेशानी थी स्किन से रिलेटेड, उसको गुरु दूर करेंगे अप्रैल के बाद। और जब गुरु सेकंड हाउस में आएंगे तो आपका कम्युनिकेशन, आपकी काउंसलिंग, आपकी वे ऑफ टॉकिंग को अच्छा बनाएंगे, यानी कि इस लेवल से इस लेवल तक लेके जाएंगे आपकी वे ऑफ टॉकिंग को। लेकिन जब गुरु सेकंड हाउस में आएंगे तो छठे और आठवें घर को भी देखेंगे। तो समझने वाली बात यह है कि पॉलिटिक्स, शत्रु, ये आपके बढ़ जाएंगे। लीवर, डाइजेशन, इसका ध्यान रखना होगा। कब? मई 2024 से दिसंबर 2024, क्योंकि गुरु दो त्रिक भाव को देख रहे हैं, छठे घर को और आठवें घर को देखेंगे मई से। तो ये आपके, अ, कहीं ना कहीं या तो आपके ऋण बढ़ाएंगे, आप कुछ कर्जा ले सकते हैं, या फिर आपके शत्रु बढ़ाएंगे, या फिर आपको वो आपको नीचे गिराने की कोशिश करेंगे। इसका विशेष थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, ठीक है ना। और वहीं गुरु की दृष्टि टेंथ हाउस में भी पड़ेगी, ठीक है, मई से। जब गुरु की दृष्टि टेंथ हाउस में पड़ेगी तो जो मैनेजमेंट में है, बैंकिंग लाइन में है, डॉक्यूमेंट लाइन में है, काउंसलिंग लाइन में है, कंप्यूटर में काम करते हैं, या फिर कोई टीचर है, तो उनके लिए मई से लगाकर कोई अच्छा परिवर्तन, कोई पॉजिटिव चेंज, कोई प्रमोशन हो सकता है गुरु के टेंथ हाउस में देखने से, या फिर आपके नौकरी में भी परिवर्तन हो सकता है, ठीक है। ये तो हुआ राहु और गुरु। अब हम बात करें शनिदेव की। शनि, शनि, शनि आपके शनिदेव जो हैं वो इलेवेंथ हाउस में है पूरे साल, लेकिन शनि हो जाएंगे जुलाई में वक्री, जुलाई 2024 में। शनि दोस्तों आपके इलेवेंथ हाउस, पहले मैं आपको कंफर्म कर देता हूं कि शनि की साढ़े साती नहीं है, शनि की ढैया नहीं है, यानी कि कोई पनौती नहीं है शनि की, ठीक है। 2024 में शनि आपके इलेवेंथ हाउस में, इलेवेंथ हाउस होता है धन का, प्रॉफिट का, लाभ का, और, अ, ट्वेल्थ हाउस होता है खर्चे का। तो जब शनि इलेवेंथ हाउस में बैठे हैं तो कहा जाता है शास्त्र में कि शनि जिस स्थान में बैठ, बैठेंगे, बैठते हैं, उस स्थान की वृद्धि करते हैं, और जहां पर दृष्टि डालते हैं उस स्थान की हानि करते हैं।
तो यहां पर इलेवेंथ हाउस की शनि वृद्धि करेंगे, यानी कि ये साल ऐसा है खासकर जुलाई से पहले जब शनिदेव आपके कार्य क्षेत्र में, आपके व्यापार में वृद्धि, फाइनेंशियल प्रॉफिट लेकर आएंगे। बिल्कुल यहां पर फाइनेंशियल प्रॉफिट जरूर लेकर आएंगे शनिदेव। और जब जुलाई में वक्री हो जाएंगे तो टेंथ हाउस का फल देंगे, तब ऐसा लग रहा है कि आपका कामकाज थोड़ा ज्यादा आएगा, ठीक है, कामकाज का थोड़ा प्रेशर भी हो सकता है, लेकिन आप उस कामकाज को कर लेंगे आसानी से, बहुत आसानी से, कोई दिक्कत नहीं है। ट्रैवल हो सकते हैं जुलाई के बाद, आपको कामकाज को लेकर फॉरेन जा सकते हैं आप, कोई परिवर्तन कर सकते हैं आप, बॉस के साथ में कुछ लड़ाई झगड़े, कुछ थोड़ा फ्रस्ट्रेशंस निकाल सकते हैं आप, खासकर जुलाई से लेकर अक्टूबर के बीच में, यह भी ध्यान दीजिएगा 2024 में। लेकिन आपका काम हो जाएगा, ये कंफर्म है। काम से रिलेटेड कोई तकलीफ आपको नहीं आएगी। यहां पर इनकम गेन होती हुई दिखाई दे रही है। और जिनके पास कोई नौकरी नहीं है, जो कुछ भी नहीं कर रहे हैं, ये साल आपके लिए गुरु शनि, इसके साथ साथ मैं देख रहा हूं कि सूर्य जब अपने घर में आएंगे और खासकर अप्रैल, यानी कि मैं बता देता हूं आपको 14 अप्रैल से 14 मई और 15 अगस्त से लेकर 15 सितंबर का महीना आपके लिए अति सर्वश्रेष्ठ रहेगा। गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर, आपकी शिक्षा को लेकर, आपकी किसी भी चीजों को लेकर यह महीना आपके लिए अति सर्वश्रेष्ठ रहेगा। और अगर हम विशेष पढ़ाई की बात करें तो जनवरी, फरवरी और मिड मार्च तक आपकी पढ़ाई बहुत अच्छी है, लेकिन मिड मार्च से लेकर मिड अप्रैल आपकी पढ़ाई में डाइवर्ट होगा, थोड़ा मन आपका भटकेगा, ठीक है। सूर्य की स्थिति अच्छी है। फिर अप्रैल से लेकर अप्रैल फोर्टीन फिफ्टीन अप्रैल के बाद आपकी पढ़ाई और बेटर होती हुई देखी जाएगी। फोर्टीन फिफ्टीन अप्रैल के बाद से आप गवर्नमेंट फॉर्म फिल कर सकते हैं, आपके लिए पॉजिटिव रहेगा, अच्छा रहेगा, कर सकते हैं। ये बताया दोस्तों मैंने सब कुछ 2024 के बारे में, बड़े-बड़े ग्रह आपको क्या फल देंगे, क्या उपाय करने चाहिए आपको। दोस्तों सूर्यदेव को आप जल चढ़ाइए, हनुमान चालीसा का पाठ कीजिए, ओम नमः शिवाय का जाप कीजिए 108 बार। कैसे लगे आपको वीडियो, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, बने रहिएगा हमारे साथ में। धन्यवाद।